बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम जिस चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं that is Python, Python programming, Python क्यों, कोडिंग क्यों, AI के अंदर ये सब क्यों। शेर बन गया, बनाना नहीं था, आगे चलते हैं। तो Python और Artificial Intelligence का बड़ा अच्छा खासा लिंक है। आपने देखा होगा कि Python as a programming language बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि Python वाहिद लैंग्वेज है जो इस वक्त पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा यूज की जाने वाली एक टूल या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के तौर पे यूज हो रही है in AI, in machine learning, in deep learning and some other tasks. Python वैसे नाम ही अच्छा है क्योंकि रिसेंटली जब हमारा पहला कोर्स था उसमें हमने इसको python ka chilla बोला था। आप आज भी गूगल पे python ka chilla लिखेंगे तो सामने अल्हम्दुलिल्लाह हमारा चैनल आएगा आपके सामने। और अभी अगर AI ka chilla बोला है हमने तो ये भी एक यूनिक कीवर्ड है जो सिर्फ codanics के साथ लिंक करता है। Python as a programming language क्यों सीखनी चाहिए? उससे भी पहले क्वेश्चन है कि कोडिंग ही क्यों सीखनी है। कुछ लोग ऐसे भी हैं ना जो कहते हैं मैं नहीं सीखनी कोडिंग, मुझे AI सिखाओ। उनको बता दूं कि कोडिंग क्यों सीखनी है। You need to build the models and system from scratch, और उसके लिए फ्लेक्सिबिलिटी होना जरूरी है। और कोडिंग वाहिद टूल होता है जो आपको फंक्शंस और डिफरेंट चीजों के एल्गोरिथम्स को मर्ज करके एक फाइनल ऑप्टिमम ऐप या वेबसाइट, वेबसाइट या सॉफ्टवेयर बनाने में हेल्प करता है। आप कोडिंग के थ्रू ही मॉडल की परफॉर्मेंस और एल्गोरिथम्स को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। अगर थोड़ी सी भी चेंज आई, एग्जैक्टली उस पॉइंट पे जाके आप चेंज को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, यानी कि गलती का प्रोसेस आपको पता चल जाता है कि वहां पे गलती है। कोडिंग का ये फायदा है। अगर आप नॉन कोडिंग ऐप्स के थ्रू AI करेंगे तो आप उस गलती को ऑप्टिमाइज नहीं कर सकते, डीबग नहीं कर सकते। डीबग का मतलब होता है एक बग को मारना या उसमें से गलती को निकालना। फिर आप कस्टमाइजेशन की बहुत बड़ी प्रोबेबिलिटी होती है। कोडिंग आप कर रहे हैं तो आप अपनी मर्जी से जिधर को चाहें, जिस तरह का चाहें डिजाइन बना सकते हैं, जिस तरह की चाहें ऐप बना सकते हैं, जिस तरह का चाहें AI से रिलेटेड एल्गोरिथम डेवलप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप नॉन AI ऐप्स वगैरह यूज करते हैं, देयर आर मेनी टूल्स जो आप क्लिक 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 करें तो मॉडल बन जाता है। उससे बेहतर होता है कि आप कोडिंग सीख लें, और इतना कुछ ज्यादा टाइम नहीं लगता। आजकल का दौर ऐसा है, मैं आपको बता रहा हूँ कि 40 दिन में आप प्रोग्रामिंग अच्छे तरीके से सीख के अप्लाई करना सीख जाएंगे। सो जस्ट इमेजिन कि 40 दिन एक दफा बंदा लगा ले लाइफ में, फिर इंशाल्लाह काम करता रहे। Then you can handle complex data. Excel के अंदर अगर आप बहुत बड़ा डेटा अपलोड कर देना तो वो रुक रुक के चलने लग जाता है, हाल्ट होने लग जाता है पीसी आपका। और 1 मिलियन से ज्यादा या मेरे ख्याल से 6 मिलियन से ज्यादा रोज नहीं आप उसमें डाल सकते। और जो कोडिंग या ये डेटा प्रोसेसिंग है, इन कोडिंग जितना मर्जी बड़ा डेटा आ जाए डजेंट मैटर, ठीक है। Otherwise access, modify and enhance the open source AI libraries, यानी कि इतने ज्यादा टूल्स अवेलेबल है ना AI के ऑनलाइन जो टोटली फ्री हैं। कोडिंग का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि कोडिंग सारी की सारी फ्री होती है, सारी की सारी लाइब्रेरीज फ्री हैं। You don't need to pay even a single penny if you want to develop an AI app. That is the benefit of using coding, specially Python.
अब इसके अंदर आपको न्यू टेक्निक्स जैसे अपडेट होती जाती हैं वैसे Python की लाइब्रेरीज, Python के सॉफ्टवेयर अपडेट होते जाते हैं। लाइब्रेरीज क्या होती हैं, फ्रेमवर्क्स क्या होते हैं, वी विल सी दैट। आप डीपर इंसाइट लेते हैं एल्गोरिथम्स की and then you can collaborate as well. मतलब आप क्या करते हैं, एक कोड बनाया, किसी दोस्त को भेजें, वो अच्छे तरीके से वहां पे डिबग करके आपको वापस भेज सकता है। और otherwise you can work online in one file, उसी के अंदर कोडिंग करते जाएं और चलाते जाएं। And then a lot of opportunities. आप खुद सोचें, आप में से कितने लोगों को जॉब अप्लाई करते वक्त इस चीज का सामना करना पड़ा कि यार मुझे तो ना तो आर आता है ना Python आती है, ऐसी लैंग्वेज नहीं आती, मेरी तो यहाँ पे सिलेक्शन नहीं होनी। होता है ना अक्सर औकात, अगर आप जॉब पे अप्लाई करें या स्कॉलरशिप पे अप्लाई करें, यू नो कि वहां पे लिखा होता है कि Python, वहां पे लिखा होता है कि कोडिंग। तो अगर आपको वो नहीं आती तो आपके चांसेस कम है, अगर आती है तो आपकी यही चीज 30% आपकी सिलेक्शन के चांसेस बढ़ा देती है, खासतौर पे Python। जिस बंदे या बंदी को Python आती है ना, बिलीव मी, उनकी सीवी ऑटोमेटिकली आउटस्टैंड करती है। लेकिन लिख देना काफी नहीं है कि मुझे Python आती है, समझ रहे हैं बात? उसको प्रूव करना बहुत इंपॉर्टेंट है। Then you can unlock the full potential of AI models, यानी कि फुल पोटेंशियल पे उसे चला सकते हैं AI मॉडल को, ठीक है। अब Python क्यों सीखना है AI के लिए? क्यों कोई और लैंग्वेज कोई नहीं एग्जिस्ट करती? बिल्कुल करती हैं। There are many other languages like R, like there are many, मैं सभी के नाम नहीं यहाँ पे आपको बताता, Python पे रखते हैं। Python क्यों? ये बहुत सिंपल है, रीडेबल सिंटैक्स है, यानी इंग्लिश की तरह आप इसको रीड कर सकते हैं, ठीक है, जो इसे इजी टू लर्न बनाता है। सेकेंडली, Python का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि जनरल पर्पस लैंग्वेज है। किसी ने वेबसाइट बनानी है वो भी Python पे बना सकता है, किसी ने वेब ऐप बनानी है वो भी बना सकता है, किसी ने data science करनी है वो भी Python पे करेगा, किसी ने data analysis करना है वो भी Python पे, किसी ने एक सॉफ्टवेयर को एम्बेड करना है बड़ी, अ, मशीनरी के अंदर वो भी Python पे ज्यादातर हो रहा है। तो ये एक जनरल पर्पज है। जनरल पर्पज का मतलब कि लाइब्रेरी चेंज करनी है, आपका पर्पज चेंज हो जाएगा। यानी कि किसी ने data analysis करना है उसकी लाइब्रेरीज डिफरेंट है, किसी ने वेबसाइट बनानी है उसकी लाइब्रेरीज डिफरेंट है। आपको लैंग्वेज आ गई ना, data science आप सीख गए, तो वेबसाइट सीखना कोई मुश्किल काम नहीं है, सॉफ्टवेयर बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है। So that's why you need to learn Python first. Python की बेसिक्स, बेसिक्स सीखेंगे, फिर एक नीश में चले जाएंगे and then we will learn in advancement. आप क्या कर सकते हैं, rapid prototyping and development of AI apps, यानी कि आप, आप यकीन माने, रिसेंटली हमारे कोर्स में मैंने बताया था यार, 3 घंटे में मैंने 3 या 4 सॉफ्टवेयर मेरे ख्याल से मैंने बनाए थे बैठे बैठे एमी। फर्स्ट टाइम मैंने जो है सॉफ्टवेयर Python के ऊपर डेवलप किया 3 से 4 घंटे में यूजिंग प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग। और आप यकीन माने इतना फास्ट पेस काम हो गया। मतलब आप अगर 3 दिन 4 दिन लगाएं आप एक सॉफ्टवेयर डेवलप कर सकते हैं using Python and ChatGPT algorithms. और believe me we are going to do that इंशाल्लाह।
ह्यूज इकोसिस्टम है, इतना कुछ लोगों ने बताया हुआ है, टेंसरफ्लो के इतने ट्यूटोरियल्स पड़े हैं, केरास के इतने पड़े हैं, पाइटॉर्च के इतने पड़े हैं, पांडास के इतने पड़े हैं, इतने ज्यादा मटेरियल पड़ा है कि अगर आप मुझे ना भी सुने ना, सिर्फ नाम याद कर लें कि ये ये लाइब्रेरीज हैं जो मैंने पहले आपको दिखाई थी कि हम ये ये लाइब्रेरीज करने वाले हैं। लेट मी सी अगर मेरे पास वो हैं सारी यहाँ पे, तो उन लाइब्रेरीज के सिर्फ आप नाम याद कर लें ना ये वाले, तो इनकी वेबसाइट पे जाके भी आप सीख सकते हैं ये सारी की सारी लाइब्रेरीज। अगर आप ये सारी लाइब्रेरीज सीख लें, you will learn AI, आप AI के एक्सपर्ट हो जाएंगे। एंड I am not saying कि सिर्फ आप ये लाइब्रेरी सीख लें और हो जाएंगे, ये एक्सपीरियंस के साथ आपको बता रहा हूँ। And you can ask anyone, वो भी आपको यही कहेगा कि AI को सीखने के लिए आपको ये लाइब्रेरी सीखनी जरूरी है। इसी वजह से मैं आपको कह रहा हूँ कि आपको अगर math, science, data analysis, there are different other tools, अगर वो सीखने हैं तो ये तीन लाइब्रेरी सीख लें, AI सीखनी है तो ये तीन लाइब्रेरी सीख लें। And if you want to learn some databases, web, cloud system, तो there are many things in Python which you can utilize the power of interactive ability using Python as a programming language for AI. अब इतनी बड़ी इसकी कम्युनिटी डेवलप हो चुकी है, हर चौथा बंदा Python सीख रहा होता है IT के अंदर, खास तौर पे जो वेब डेवलपमेंट के हैं या दूसरे तीसरे बंदे हैं, तो आप उनसे हेल्प ले सकते हैं। इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा यूज की जाने वाली लैंग्वेज इस वक्त Python है, अगर AI और machine learning की बात की जाए। अगर आपको Python आती है, आपका जॉब सर्च जो क्राइटेरिया है वो नैरो है ना Python के ऊपर, फॉर एग्जांपल अगर है, तो आपकी जॉब सर्च के अंदर ज्यादा रिजल्ट आना शुरू हो जाएंगे। यही चीज मैं आपको बताता हूँ, अगर आप लिंक्डइन के अंदर जाके अभी इस वक्त if you write there Python और उसकी जॉब सर्च करें ना, you will see a big number there instead of R, instead of Fortran, instead of Julia या अदर लैंग्वेज। आप जरा लिखें Python और फिर अपने कंट्री का नाम लिखें जहां पे आपने सर्च करना है और जॉब्स पे क्लिक करें। मेरे पास तीन लाख बीस हजार सिर्फ और सिर्फ यूरोप में जॉब है Python डेवलपर की, तीन लाख बीस हजार। I know this is a big number, लेकिन जैसे मैं इसको नीश में लेके आता जाऊंगा नंबर इसका जो है अच्छे तरीके से बढ़ जाएगा। यार सिर्फ पाकिस्तान में तकरीबन छह सौ के करीब है और आप कहते हैं जॉब कहां पे मिलेगी, समझ रहे हैं ना बात को। So you need to have a strong Python skill set जो आपको हाईली एम्प्लॉयेबल बनाएगा। ये नहीं है कि Python थोड़ी सी सीख ली और बात खत्म। एक्सपर्ट बनेंगे तो आपको AI की जॉब मिलेगी। जो लोग एक्सपर्ट नहीं बनेंगे वो उनको AI की जॉब में एम्प्लॉयेबल कम होंगे, वो यानी कि उनके सिलेक्शन के चांसेस कम है। इसीलिए आप साथ में अगर programming language like R, Java और ये सारी चीजें सीखते हैं, तो फॉर एग्जांपल अगर आप Python सीखते हैं ना, तो बाकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आपके लिए हलवा होंगी। वो होता है ना अक्सर औकात बंदे को कीड़ा होता है कि मैंने वो भी सीखनी, वो भी सीखनी, वो भी सीखनी। पहले Python सीख लो, बाकी सब आसान है। Python आएगी तो बाकी इजी होंगी, ठीक है। सो Python से स्टार्ट इस वजह से जरूरी है। पॉपुलर क्यों है? लिंक्डइन 2020 के इमर्जिंग जॉब रिपोर्ट बताती है कि Python number one most required hard skill है। लिंक्डइन 2020 का एनालिसिस मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है।
यानी कि machine learning रोल्स के अंदर जो AI के रोल्स हैं, छियालीस फीसद जॉब्स ने सिर्फ Python रिक्वायर की थी। यही नहीं, a Cloud Academy survey of technology hiring manager in 2021, उन्होंने बताया कि 75% डिमांड जो है वो Python लैंग्वेज की है टॉप प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में। इसके अलावा there are many other languages जिनकी परसेंटेज और भी है, बट 57% अगर Python है, आर की 20 है, फिर जावा की 14 है, सी प्लस प्लस की या सी शार्प की 11, 9 इतने परसेंट है। इसका मतलब जिसको Python आती है वो इस वक्त दुनिया में कहीं पे भी सुकून से जॉब ले सकता है, सुकून से, लेकिन उसमें एक्सपर्ट बनना जरूरी है। अगेन एक्सपर्ट बनना, ये नहीं है कि 10 दिन Python में लगाए फिर हम ही कहने लग जाओ चैट जीपीटी से Python सीख ही लेता बंदा, सीखने की क्या जरूरत है। नहीं, जो चैट जीपीटी ने गलत दस दी कित्थों पूछोगे तुसी? समझ आई बात की? इस वजह से Python को सीखें। और there are many other surveys according to Kaggle जहां पे तेईस हजार data scientist को सिर्फ Python आती है। And there are many other surveys out there जो AI और एमएल के ऊपर जिन्होंने एनालिसिस किया है, एंड then they show कि Python नंबर 1 या नंबर 2 या नंबर 3 लैंग्वेज है दुनिया के अंदर according to different job market. So still अगर टॉप रैंक्ड है Python तो हमें भी इससे स्टार्ट करना चाहिए। इसी वजह से हम Python से स्टार्ट करने वाले हैं। अब अगर आपके दिमाग में ये चीज है कि यार Python ही क्यों, तो उसका जवाब मैंने दे दिया है। अब अगली बात पे चलते हैं। अगर किसी का ये क्वेश्चन है कि आर क्यों नहीं सिखा रहे आप, भाई पहले सिखा दी है, R with Ammar, R space with space Ammar लिखें, वहां पे पूरा सेशन आपको आ जाएगा। अगर आप नहीं लिखना चाहते मुझे कमेंट सेक्शन में टैग कर दीजिएगा, I can send you the whole playlist of R. तो आर पे भी हमने शुरू किया हुआ था काम, अब Python पे कर रहे हैं। The next thing is installation of software. यहां पे मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग प्लीज अपने जो सिस्टम है उन्हें एक्टिवेट कर लें और वेबसाइट में गूगल पे चले जाएं। Now we are going to start installing the softwares. और इससे जो अगला लेक्चर है वो हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन का है और बड़ा क्विक लेक्चर होगा। इसके बाद हमारी आज की क्लास जो एंड हो जाएगी। I know I am taking more time for this class, लेकिन ऑब्वियसली आपका फायदा है आज के दिन, इस वजह से मैं आपको आज इंस्टॉलेशन करके फिर आपकी जान छोड़ूंगा।